हेलो फ्रेंड्स, आज जो मैं आपके लिए वीडियो लाई हूँ वो है gas agency kaise khole, मतलब गैस एजेंसी का बिज़नेस आप कैसे कर सकते हैं, इसमें कितनी लागत होती है और कितना एक सिलेंडर बेचने पे आपको प्रति एक सिलेंडर बेचने पे आपको इसके ऊपर कितना मुनाफा मिलता है। तो दोस्तों शुरू करते हैं। पहले बात करते हैं कि मैं इस वीडियो में क्या-क्या बताने जा रही हूँ वो पॉइंट मैं आपको बता रही हूँ। जैसे मैं इसमें आपको बताऊंगी गैस एजेंसी कैसे खोल सकते हैं, कैसे ले सकते हैं, गैस एजेंसी लेने के लिए क्या-क्या फ़ायदे हैं, ऑनलाइन आवेदन कैसे करें और इन्वेस्टमेंट और प्रॉफिट कितना होगा आपको। तो दोस्तों अगर आप ये सोच रहे होंगे कि गैस एजेंसी लेना, गैस एजेंसी की डीलरशिप लेना बहुत आसान है, तो मैं आपको ये बता दूं, ये क्लियर कर दूं कि गैस एजेंसी की डीलरशिप लेना इतना आसान नहीं है जितना आप सोच रहे हैं। क्यों? क्योंकि इसके अंदर कंपनी की इसके अंदर बहुत सी शर्तें होती है जिनको हमने हमें पूरा करना होता है, तब जाके हमें इसकी डीलरशिप मिलती है। अगर एक बार इसको आपको आपको डीलरशिप मिल जाती है तो इसमें आपको बहुत अच्छा मुनाफा होता है, बहुत बड़ा फ़ायदा भी होता है, इससे आप बहुत अच्छा पैसा कमा सकते हैं। तो पहले बात करते हैं तो एलपीजी गैस एजेंसी, पर ये एक गैस एजेंसी है जो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के द्वारा बनाई गई है। गैस एजेंसी मतलब गैस सिलेंडर आज के टाइम में घरों में सबको ज़रूरत होती है, इसके बिना किसी का भी काम नहीं चलता। तो अब बात करते हैं दोस्तों इसके लिए आपको क्या-क्या आवश्यकता होगी। इसके लिए आपको एक तो भारत का नागरिक होना, मेल और फीमेल कोई भी गैस एजेंसी खोल सकता है। शिक्षा आपकी होनी चाहिए दसवीं, मतलब गैस एजेंसी खोलने के लिए कम से कम आप दसवीं पास तो होने ही चाहिए। उम्र 21 से 60 साल होनी चाहिए। आवेदक के, के पास गोदाम या ज़मीन होनी चाहिए, मतलब अगर आप गैस एजेंसी का डीलरशिप ले रहे हैं या तो आपके पास गोदाम होना चाहिए ताकि आप सिलेंडर को स्टोर कर सके, या फिर आपके पास ऐसी ज़मीन हो होनी चाहिए जिसके ऊपर आप उसका गोदाम बना सकते हो। फिर बात करते हैं कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए होंगे। आपको आधार कार्ड चाहिए होगा, पैन कार्ड चाहिए होगा। अब बात करते हैं दोस्तों security deposit. Company security deposit लेती है जब भी, जैसे सिक्योरिटी डिपॉजिट में वो लेगी, डॉक्यूमेंट्स लेगी, टेन परसेंट सिक्योरिटी डिपॉजिट लेगी। मतलब जो भी एक स्टार्टिंग में आपको डीलरशिप देने से पहले अगर आपका आवेदक हो जाता है तो आपको सबसे पहले एक तो डॉक्यूमेंट देने होंगे, प्लस उसको ten percent security security deposit कितनी होती है उसका टेन परसेंट आपको उसको सिक्योरिटी डिपॉजिट देना होता है। अगर आप शहर में डीलरशिप ले रहे हैं तो आपको पाँच लाख रुपए देना होते हैं, अगर आप गांव में खोल रहे हैं तो आपको चार लाख देने पड़ते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों इसमें इन्वेस्टमेंट कितना होता है। एलपीजी गैस एजेंसी को आपको फ़ीस देनी होती है जो कि फ़ीस वापस नहीं मिलेगी, मतलब इसकी एक फ़ीस होती है, मतलब जो कंपनी को हमें देनी होती है, लेकिन वो नॉन रिफंडेबल है। मतलब आपको वो चीज़ जैसे और, और जैसे पेट्रोल पंप की हम डीलरशिप लेते हैं तो उनमें क्या करती है कंपनी साल भर बाद आपको सिक्योरिटी डिपॉजिट कर देती है, लेकिन गैस एजेंसी में ऐसा नहीं होता, आपको वापस आपके सिक्योरिटी मनी आपको वापस नहीं मिलती है।
तो शहर में अगर आप आप गैस एजेंसी की डीलरशिप ले रहे हैं, अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं तो आपको दस हज़ार रुपये देने पड़ेंगे, और अगर आप ओबीसी से हैं तो आपको पाँच हज़ार देने पड़ेंगे, और आप एससी और एसटी से हैं तो आपको तीन हज़ार देने पड़ेंगे। तो टोटल इसमें है। और गांव से हैं तो आपको जन गांव में अगर आप डीलरशिप खोल रहे हैं तो आपको जनरल है तो आपको सात हज़ार देने पड़ेंगे, अगर आप ओबीसी से हैं तो आपको पाँच हज़ार देने पड़ेंगे, और एससी एसटी सी से है तो आपको पैंतीस सौ रुपये देने पड़ेंगे। तो टोटल इन्वेस्टमेंट मैं मानती हूँ गैस एजेंसी खोलने के लिए पंद्रह से बीस लाख रुपए लगते हैं। क्यों? क्योंकि आप ज़मीन भी लेते हैं। अगर बाई चांस आपके पास चलो ज़मीन है, मतलब आपके पास गोदाम बना हुआ है, तो भी सिलेंडर कंपनी को सिक्योरिटी मनी देना ये, और गैस बना गैस लोगों तक सिलेंडर पहुंचाने के लिए आपको लोडिंग गाड़ी की भी ज़रूरत होगी, उसके लिए आपको ओ, आदमी भी रखने, एम्प्लॉय भी रखने पड़ेंगे। तो आपको पंद्रह से बीस मान के चलिए कम से कम पंद्रह से बीस लाख का आपका इन्वेस्टमेंट होता है। अब बात करते हैं दोस्तों, इसमें आप ऑनलाइन आवेदन कैसे कर सकते हैं। आप घर बैठे भी ये गैस एजेंसी डीलरशिप लेने के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। गे, ये गैस एजेंसी डीलरशिप वाले न्यूज़पेपर पे या अपनी वेबसाइट पे ऐड डालते रहते हैं कि डीलरशिप किसको चाहिए। तो अगर आप डेली अपडेट रहिए, न्यूज़पेपर पढ़िए या उसकी ऑनलाइन वेबसाइट को चेक करते रहिए, ताकि आपको पता चल जाए, जैसे पता चल जाए कि हमें डीलरशिप कब मिल सकती है। जैसे गैस एजेंसी की तीन सबसे बड़ी एजेंसी है, Indian Indian gas, Bharat Bharat gas, HP का एचपी का। तो अब इसमें से आपको कौन सी लेनी है वो आप पे डिपेंड करता है। अगर आप कोई भी डीलरशिप ले रहे हैं गैस एजेंसी की, तो आप अपने एक बार अपने एरिया में ज़रूर सर्वे कर लीजिए। जैसे आपके एचपी की है तो आप इंडियन का गैस डीलर गैस डीलरशिप ले लीजिए ताकि कस्टमर आपके पास आ सके। अगर एचपी का है और आप दोबारा एचपी के ले रहे हैं तो आपको इतना मुनाफा नहीं होगा। जो चीज़ हमारे एरिया में नहीं है हमें उस चीज़ की डीलरशिप लेनी चाहिए ताकि कस्टमर हमारे पास ज़्यादा आ सके। इसका ऑनलाइन लिंक मैं आपके अपने डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में डाल दूंगी, जिससे आप वहां पे क्लिक करके डायरेक्ट इंडियन पे इंडियन गैस एजेंसी पे अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन। और नेक्स्ट वीडियो में इसके ऊपर बता पूरा आपको इसके अंदर बताऊंगी कि आप इसके अंदर ऑनलाइन आवेदन कैसे कर सकते हैं, पूरा स्टेप बाय स्टेप ऐप करके इस नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। तो आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपके पास नए नए मेरे बिजनेस आइडियाज़ आते रहे और गैस एजेंसी की पूरी डिटेल आपको अगले वीडियो में मिल जाएगी। ऑन इस वीडियो में तो मैं पूरा बता रही हूँ, लेकिन अगले वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगी कि इसमें ऑनलाइन आवेदन कैसे करते हैं। अगर आपको कोई भी इसके बारे में जानकारी चाहिए तो आप मेरे कमेंट सेक्शन में भी कमेंट कर सकते हैं। तो बात करते हैं दोस्तों इसमें प्रॉफिट कितना होगा। तो डिस्ट्रीब्यूटर को पर सिलेंडर चौवालीस रुपये का प्रॉफिट होता है, मतलब एक महीने अगर डिस्ट्रीब्यूटर एक सिलेंडर बेचता है तो उसको चौवालीस रुपये एक सिलेंडर के पीछे मिलते हैं। अगर एक महीने में कम से कम वो सात से आठ हज़ार सिलेंडर सेल करता है तो उसे पूरे महीने में चार लाख से पाँच लाख तक का प्रॉफिट होता है। ये तो दोस्तों मैंने कम से कम आपको प्रॉफिट बताया है, इससे ज़्यादा भी होता है। और सर्दियों में तो सिलेंडर की कितनी ज़रूरत होती है, लोग घरों में गीजर में गीजर का भी यूज़ करते हैं, उसमें भी सिलेंडर का यूज़ करते हैं। तो सर्दियों में तो सिलेंडर हमेशा गर्मियों से डबल रखता है। तो सर्दियों में आप कम से कम पंद्रह से बीस लाख रुपए महीना कमा सकते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। इसके बारे में कोई भी जानकारी चाहिए तो मेरे कमेंट सेक्शन पे कमेंट कीजिए। और आप जिस वीडियो को कहेंगे कि मैम हमारे लिए इस टॉपिक पे आप business idea बनाइए, तो मैं आपके लिए उस टॉपिक पे भी business idea बना, बनाऊंगी। तो धन्यवाद दोस्तों।